हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि SBI का कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म कैसे भरते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ लिखा हुआ भर सकते हैं state bank of India, SBI, C I F number. आपके पासबुक के ऊपर जो सी I F number है वो यहाँ आपको लिख देना है। यहाँ जो है आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में सबमिट करेंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी है। आपको जो है SBI से जो सुविधाएं चाहिए उस हिसाब से इन कॉलम्स में आपको टिक करना होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, पहला कॉलम जो है चेकबुक इशू करने के लिए है। यदि आपको चेकबुक की सुविधा चाहिए तो आप इस पर टिक कर कर आपको कौन से कितने पेजों की चेकबुक चाहिए, बीस, पचास, सौ, उस हिसाब से यहाँ टिक कर दीजिएगा। यदि आप ऊपर टिक करेंगे, यदि आपको चेकबुक की सुविधा चाहिए तो आपको सेकंड कॉलम पे भी आपको टिक करना होगा, for chequebook facility, please provide chequebook facility in my, आपका सेविंग अकाउंट है तो सेविंग पे अकाउंट पे टिक कर देंगे। यदि आपका करंट अकाउंट है तो आप सीए पे टिक कर देंगे। यदि आपको चेकबुक की सुविधा चाहिए तो पहले और दूसरे कॉलम पे आपको टिक करना होगा। और यदि आपको अपना अकाउंट ट्रांसफ़र कराना है तो तीसरा कॉलम उसके लिए है। इसके बाद ये जो चौथा कॉलम है, यदि आपको अपना अकाउंट क्लोज कराना है तो ये फोर्थ कॉलम उसके लिए है। पांचवा कॉलम, यदि आपकी पासबुक खो गई है और आप डुप्लीकेट पासबुक चाहते हैं तो पांचवा कॉलम उसके लिए है। आपको जो जो सुविधाएं चाहिए SBI से उस हिसाब से उन कॉलम्स में आपको टिक करना है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन सा कॉलम किसके लिए है। आपको यदि मोबाइल नंबर चेंज करना है तो सिक्स कॉलम जो है मोबाइल नंबर चेंज के लिए कॉलम है। आपको यहाँ अपना नया मोबाइल नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। फिर आप नीचे आएंगे, यदि आपको एसएमएस अलर्ट की सुविधा चाहिए तो सातवां कॉलम उसके लिए है। यदि चाहिए एसएमएस अलर्ट की सुविधा, यहाँ आपको टिक करना है। फॉर इशू एटीएम कार्ड, यदि आपको अपना एटीएम कार्ड इशू करवाना है तो आठवां कॉलम उसके लिए है। एटीएम पिन जनरेशन, यदि आपको एटीएम पिन जनरेट करवाना है तो नौवां कॉलम उसके लिए है। फॉर एटीएम कार्ड रिप्लेसमेंट, यदि आपको एटीएम कार्ड रिप्लेस करना है तो दसवां कॉलम उसके लिए है। यहाँ जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन। फिर यहाँ जो है बारहवां कॉलम जो है आपको यदि डीडी कैंसिल करवानी है, आपने डीडी बनवाई है तो ये उसके लिए बारहवां कॉलम उसके लिए है। For change of if email ID, यदि आपको ईमेल आईडी चेंज करानी है तो तेरहवां कॉलम उसके लिए है। आप जो नई ईमेल आईडी चाहते हैं वो यहाँ आपको लिख देना होगा। मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन, तो ये उसके लिए है। फॉर इंटरनेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन, पंद्रहवां कॉलम इंटरनेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन के लिए है। फिर इसके बाद कन्वर्जन ऑफ अकाउंट टाइप, ये आपका सॉल्व कॉलम है। Change of name and address, यदि आपको नेम और एड्रेस चेंज करवाना है तो सत्रहवां कॉलम उसके लिए है। फिर आप नीचे आएंगे, अकाउंट स्टेटमेंट, उन्नीसवां column stop payment, addition of mode facility, ये बीसवां कॉलम उसके लिए है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ केवाईसी के लिए डॉक्यूमेंट्स दे रखे हैं, आप जो केवाईसी के लिए डॉक्यूमेंट दे सकते हैं वो डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं। फिर यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं, टर्म्स और कंडीशन को भी ज़रूर यहाँ ध्यान से पढ़ लीजिएगा। यहाँ आप अपने सिग्नेचर यहाँ कर दीजिएगा, यहाँ आप अपना नेम यहाँ लिख दीजिएगा। ये सारी चीज़ें कर देने के बाद आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आपको जो सुविधाएं चाहिए उस हिसाब से इन कॉलम्स में आपको टिक करना होगा। मैंने बता दिया है कि कौन सा कॉलम किसके लिए है। तो आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने जो जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आया पसंद तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।